दोस्तों, राम मंदिर के उद्घाटन में सलमान खान को राम मंदिर के अंदर जाने नहीं दिया। जी हाँ दोस्तों, इतना ही नहीं दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं कि आप लोग तो जानते हैं सलमान खान बॉलीवुड इंडस्ट्री के कितने बड़े सुपरस्टार हैं, लेकिन वो खुद राम मंदिर के उद्घाटन में अयोध्या पहुंचे हुए थे। लेकिन जब राम भगवान के दर्शन के लिए सलमान खान मंदिर के अंदर जाने लगे, तब आदित्य योगी नाथ जी ने सलमान खान को मंदिर में जाने से मना कर दिया और कहने लगे कि यहाँ पे आज जो है मुस्लिम का आना सख्त मना है। दोस्तों, आप लोग तो जानते हैं सलमान खान कितने बड़े स्टार है बॉलीवुड के, इसके बावजूद भी सलमान खान को आदित्य योगी नाथ जी ने मंदिर के अंदर जाने नहीं दिया। दोस्तों, आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि योगी आदित्यनाथ जी ने जो कुछ भी सलमान के साथ किया है वो सही किया है या फिर गलत, आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, मैं आप सबको बता दूं कि पीएम नरेंद्र मोदी जी और सीएम योगी जी ने ये ऐलान किया था कि 22 जनवरी को जिन लोगों को इनविटेशन मिलेगा वही लोग राम मंदिर को देखने के लिए 22 जनवरी को अयोध्या आएंगे, लेकिन ऐसा नहीं था दोस्तों। सलमान खान को 22 जनवरी का कोई इनविटेशन नहीं मिला हुआ था। इसके बावजूद भी सलमान खान 22 जनवरी को राम भगवान के दर्शन के लिए अयोध्या पहुंच गए और इसी कारण वजह से सलमान खान को राम मंदिर में अंदर जाने की अनुमति योगी आदित्यनाथ जी ने नहीं दिया और इस कारण से सलमान खान पूरे तरह से बौखला गए हैं। और बौखलाए सलमान खान ने साफ कह दिया कि जो कुछ भी आदित्य योगी जी ने किया है वो बिल्कुल सही नहीं किया है। इस तरह से दोस्तों आप लोग क्या कहना चाहते हो, जिस तरह से सलमान खान बिना इनविटेशन के 22 जनवरी को अयोध्या पहुंच गए और उसको आदित्य योगी जी ने राम मंदिर में अंदर जाने नहीं दिया है, इसके लिए दोस्तों आप लोग क्या कुछ कहना चाहते हो तो आप लोग हमें और सलमान खान को सीधा सीधा कमेंट करके बता सकते हैं। तो यही था हमारे आज के वीडियो में। वीडियो आप लोग को थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे और लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।